पंचायत चुनाब पर बंगाल में घमासा कॉलकता हाई कोट ने दिया कैसा बड़ा आदेश क्या अब बढ़ेगी नामांकन दाखिल करने की तारिक पश्चिम बंगाल में अगले महीने होने वाले पंचायत चुनाब को लेकर सियासी सरगर्मी तेज हो गई है राज्य चुनाब आयोग ने पंचायत चुनाब को लेकर नामांकन दाखिल करने की तारिक भी फाइनल कर दी है जुसे लेकर कॉंग्रेस बीजेपी सहीत तमाम बिबक्षिदल ममता सरकार पर हमला बर है अब इस मामले में कॉलकाता हाईकोट ने भी चुनाब आयोग को नामांकन की तारिक बढ़ाने का आदेश दिया है कॉलकता हाई कोट ने शुकरवार को पश्चिम मंगाल चुनाब आयोग को अगले महीने होने वाले पंचायत चुनाब शांतिपून और निश्पक्ष तरीके से कराने का निर्देश दिया है साथी आठ जुलाई को होने वाले चुनाब के लिए केंद्रे बलों को तैनाद करने पर विज़ार करने और नामांगन दाखिल करने की अब्दी बढ़ाने का भी आदेश दिया है वहीं चुनाबायोग की ओर से नामांकन दाखिल करने की तारिक की आलान के बाद से विपक्षिदल, ममता सरकार और चुनाबायोग पर निश्वानसाद रही हैं इसी कड़ी में कॉंग्रेस नीता अधिर रंजन चौधी ने भी ममता सरकार पर निश्वानसाद हा क्या कुछ कहा सुनिये देखिए देखिए मुझे यह जानकरी नहीं है क्योंकि पज्चाव चुनाओ एलान करने के पहले ओल पार्टी मीटिंग बुलाना जुरूरी है या नहीं मैं इस संदर पर कुछ कहने नहीं चाहते क्योंकि मुझे इस बारे में कोई जानकरी नहीं स्पस्टिकरन मेरे पास कही है लेकिन मसला यह है कि एक पंचय चुनाओं जिसको गाओं में एक तिवार की रूप में महा जाता है तो आईए सारे यह क्रम को देखिए बंगल में मालीजी की 62,000 बूथे हैं लगभट 73,000 के आसपास उमिद्वार चुनाओं में हिस्सा लेना चाहते हैं समय दिये गए 9 तरिक से 15 तरिक आठ दिन के अंदर एक दिट जुट्टी के भी है तो यह सरकार बता दे और नहीं तो इलेक्शन कमिशनर खुद बता दे कि कौन सा पाटी गणित की सहारे में यह कौन सा गणित की सहारे में यह लोग है समय ताइक हैं जिस समय के दर्मियान माल लीजिए कि 73 हज़ार उमिदवारों ने अपना नमंकन भर पाई है अब बताईए कौन सा गणित यह कहते हैं इसका मतलब यह है सुरूह से ही बिपक्स दल को मुसीबत में डालने के लिए और मजबुरन चुना में वो हिस्सा ना ले पाई यह शुनिश्चित करने के लिए यह चलाकी किये गए हैं आपको बता दें कि पश्चि मंगाल में 8 जुलाई को पंचाय चुनाब होने हैं राजे चुनाब आयोग ने नमांकन के लिए सिर्फ 7 दिन यानि 9 जून से 15 जून तक का समय दिया है ऐसे में विपक्षी दलों ने आरोप लगाया था कि नमांकन दाखिल करने के लिए प्रयापत समय नहीं है विपक्षी दलों का कहना है कि 7 दिनों में 60,000 से अधिक सीटों के लिए नमांकन करना आसान नहीं है इसे लेकर कॉंग्रेस बीजेपी सहित सभी विपक्षी दलों हाई कोट का रुख किया था इस खबर में फिलहाल इतना ही ताज़ा अपडेट के लिए बने रही वान इडिया हिंदी के साथ